आज मतगर्ना की गिंती है और हम खड़े हैं और यहां पर पूलिस का चाक्चोवंध है वो काफी ज्यादा है आपको बताते चले कि यहां पर मुकावा विधान सवाद छेत्र का वोटो का गिंतिंग किया जा रहा है और तमाम जो स्वक्षा कर्मी है वो लगातार तैनात है तमाम चीजों को बारिक्यों से देखा जा रहा है आपको बताते चले कि पत्ता के डिये और एसेसपी खुद चीजों को मॉनेटरिंग कर रहे है और मॉनेटरिंग करने के बाद किस तरीके का जो निर्देश है उन लोगों को दिया है और हम आपको पहले जो पत्तना के एसेसपी है हमारा जेव सिंग धिल लो उनको सुनवाते हैं कि वो क्या कुछ कह रहा है सुना की लिए तरीके से मत घर्णा की गिंदी चल रही है और तमाम हमने जो परशार्षन है वो तहिनात किया तीन फोर्सों की तिन जो रिक्ते बल है उसको तैनाथ की गई है तमाम चीजों को बारिकी से देखा जा रहा है और जो भी हो रहा है बिलकुल सांति पूर्ण धंग से हो रहा है आपको बताते चले कि यह आरिया वर्ट इन्वर्सिटी कैंपस है जहां पर मतगर्ना की गिंती हो रह है और तमाम चीजों को बारिकी से देख रहे हैं और देखने के बाद जो एसेसपी ने कहा हो अभी आपने सुना और जो पूरे जो यह इलाका है वहां पर पुलिस के तैनाथी कर दी गई है और जो भी लोग आरिया भर्ट इन्वर्सिटी के अंदर दाखिला हो रहा है जो बारीकियों से देखा जा रहा है, बारीकियों से पुछ ताच किया जा रहा है और SSP है, वो खुद कह रहे हैं कि यहाँ पे तीन जो बल के जवान है, ब्यार पुलिस, CRPF, और भी जो लोग हैं, उनको तैनात किया गया है, ताकि किसी भी तरीके का दिक्कतों का सामना नहीं कर पड़े, SSP खुद आये हैं, पटना के DM आये हैं, और तमाम वो चीज है, वो चीजों पे नजर रखा जा रहा है, कि कुछ भी किसी भी तरीके का दिक्कत ना हो, देखे, आरिया भट इन्वर्सिटी के अंदर हैं, जहां पे मतगर्ना चल रहा है, और यहां पे मुकामा SSP, माना जीम सिंध घिल्लो है, उन्होंने बताया कि किस तरीके से यहां परशाषन के तैनाथी की गई है, क्या कुछ जो सुभधाय है, वो है, और किस तरीके से परशाषन ड्यूटी कर रहा है, बगए कि तमाम ख़बरों के लिए बने रहे हैं, ब्यार इन्सोट के सार्व ब्यार इन्सोट को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब किजिए, हमारे फेस्बूक पेच को लाइक करना बिलकुल ना भूले, धन्यवाद